Hello guys, welcome back to my channel. Guys आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यार, अगर आपको अपनी स्क्रीन पे कोई आइकन नहीं दिख रहा है तो आपको क्या करना है। देखो जैसे मेरी ये computer की स्क्रीन है, अभी इसमें मुझे कोई आइकन नहीं दिख रहा है computer की स्क्रीन पे, तो मैं राइट क्लिक कर लेना है और यहाँ पे व्यू में जाना है। व्यू के बाद लास्ट जो ऑप्शन है यहाँ पे शो desktop आइकन्स, तो मुझे इस पर क्लिक करना है तो मेरे सारे आइकन्स आ जाएंगे। कभी गलती से आइकन वहाँ से हाइड हो जाते हैं और हमें अपने computer स्क्रीन पे कोई आइकन नहीं दिखता है, तो यहाँ पे हम इस तरीके से वहाँ से हम आइकन ला सकते हैं अपने computer स्क्रीन से। और गाइज अगर आपको अपने computer में दिस पीसी का आइकन नहीं दिख रहा है, रिसाइकल बिन का नहीं दिख रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको राइट क्लिक करना है computer पे और लास्ट में जाना है, पर्सनलाइज पे जाना है, इस पे क्लिक करना है और उसके बाद ये वाली विंडोज़ ओपन हो जाएगी आपकी computer की। उसके बाद आपको जाना है थीम्स में, थीम्स में क्लिक करना है। थीम्स में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है राइट साइड पे, जहाँ पे मेरा माउस का कर्सर है, यहाँ पे लिखा है रिलेटेड सेटिंग्स और वहाँ पे जस्ट नीचे है desktop icon सेटिंग्स, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे वहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पे आ गया computer आ गया, रिसाइकल बिन आ गया, कंट्रोल पैनल भी यहाँ से ले जा सकते हैं हम सब। सपोज मैं कंट्रोल पैनल को सेलेक्ट करता हूँ और नेटवर्क को सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद मैं अप्लाई और ओके कर देता हूँ और इसे यहाँ से कट कर देता हूँ। तो गाइज अब यहाँ पे आप देख सकते हो नेटवर्क का भी आ गया, मेरा नेटवर्क का भी आ गया और यहाँ पे कंट्रोल पैनल भी आ गया। और यहाँ पे दिस पीसी पहले से वहाँ सेलेक्ट हो रखा था इसलिए ये पहले से ही आ रहा है, और अगर ये नहीं आ रहा है तो वहाँ से आपने वो सेलेक्ट कर देना है, रिसाइकल बिन भी सेलेक्ट कर देना, सारे आइकन्स यहाँ पे आ जाएंगे। अगर यहाँ से हटाने हैं तो सेम स्टेप फॉलो करके वहाँ से उन्हें अनटिक कर लेंगे और अप्लाई ओके कर लेंगे और वो वहाँ से हट जाएंगे। गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।